एक तो चिल्चिलाती गर्मी का कहर उपर से ये बत्ती कुल बाहर निकलना मुश्किल तो घर में कैद रहकर बिना बिजली की पेचय नहीं यालम मद्यपदेश में 15 साल पुरानी उस तकलीफ को ताजा कर रहा है जब बिजली कब आती है और कब कर जाती थी पता ही नहीं चलता था ऐसे ही हालात 15 साल बाद एक बार फिर से हो चले है पीशन गर्मी के दोरान बिजली कटवती ने आम लोगों का जीना मुहाल कर दिया है रोजाना दिन और रात में कई बार बिजली कटवती हो रही है इन्ही आलातों में मद्यपदेश के पूर्व मुक्यमंतरी शिवराज सि कहाए के मद्यपदेश अब अंधेर नगरी बन चुका है अगर प्रदेश में अराजकता नहीं होगी तो क्या होगी अपने अपना गुट अपने अपने आद्वी को कलेक्टर बनाने के मुहिम चला रहा है मुक्यमंतरी कोई फैसले नहीं कर रहे हैं जो सरकार भोपाल का कलेक्टर तह नहीं कर सकती है वो प्रदेश का प्रशासन क्या चलाएगी और अराजकता इसी से बढ़ रहे है ऐसे माहुल में कौन काम करेगा अजिए अच्छे खासे प्रदेश को बदहाल प्रदेश बना दिया है अराजक प्रदेश बना दिया है कांगस कारые हले में अधिकारि की बोलिया लग रही है अब सर्च तेव होते हैं पिर बदल जाते हैं प्रशासनिक अराजकता का ऐसा माहौल मदप्रदेश तो क्या देश के किसी राज में आज तक नहीं होगा कहां ले जा रहे हैं मुखमंत्री जी मेरे मदप्रदेश को यहाल रहे तो कैसे कानून और विवस्ता वेहतर होगी कैसे बेटियां बचाई जा सकेंगी कैसे बिजली का संकर दूर होगा एसी सरकार के पूरी गर्मी निकल गई पानी की एक एक बून के लिए जनता त्राही त्राही कर रही है एक बैठक पानी बने की अश्चरी लगता कि क्या चल क्या राई है पैरहाल मदप्रदेश में बिजली कटवती का असर लोगसभा चुनाव में भी कॉंग्रेस के खिलाब गया था जोसे जनता की बीच बीजेपी लगातार मुद्दा बनाती रहे तो अब कॉंग्रेस को फिक रहे नगरी निकाय और पंचाय चुनाव की ऐसे में अवैद बिजली कटवती से परेशान जनता की घरों की पत्ती अगर वक्त रहते जलती नहीं रही तो इसका खामियाजा कमलनात सरकार को चुनाव में भुगतना पड़ सकता है पूरे मदप्रदेश में इन दिनों जबरदस्ट गर्मी पड़ रही है जाहिर सी बात है इसके चलते बिजली की मांग भी पहले से कहीं जादा है लेकिन बिजली कटवती ने सरकार को कटवरे में खड़ा कर दिया है बीजेपी लगातार सरकार पर हमला कर रही है जिसके बाद सरकार के पास ना तो बीजेपी के हमले का जवाब है और ना ही इस अगोशित बिजली कटोती को रोकने की कोई योजना रवीश पाल सिंग भोपाल